हेलो प्यारे विद्यार्थियों, Sama Academy के यूट्यूब चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। आई होप कि आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। आज हम बात कर रहे हैं वर्कशीट नंबर 69 और 70 की बात करेंगे, यानी वीडियो को एंड तक जरूर देखें क्योंकि दोनों वर्कशीट अपन इसी वीडियो में करेंगे। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, लाइक करें और अपने फ्रेंड के साथ में शेयर भी करें। कॉम्पिटेंसी यूजेज पंक्चुएशन अप्रोप्रिएटली, अपने को पंक्चुएशन जो मार्क्स होते हैं यानी full stop, comma, question mark, उनका उचित तरीके से यूज करना है। Read carefully the dialogue that is given below, आपको एक नीचे डायलॉग दिया गया है उसको अच्छे से पढ़ना है। नोटिस एनी एरर्स, यानी उसमें एरर्स है उसको नोटिस करना है। Of punctuation and grammar that you can find, और जो ग्रामर जो मिस्टेक्स है उनको आपको ढूंढना है। जैसे पहले लिखा गया पवन, पवन, पवन कहता है hello Prashant where is you going, यानी हेलो, तो हेलो के बाद में आपको क्या लगाना होता है, यानी ये किस तरीके से वो लगता है। और उसके बाद में are you Prashant where is going, तो यहाँ पे क्वेश्चन मार्क लगता है, तो ये क्या है, कमी है प्रशांत, तो प्रशांत जैसे ये कैपिटल में लिखा जाता है, आई क्या लिखा जाएगा, कैपिटल में होता है। गो टू वर्क, उसके बाद में फुल स्टॉप लगता है। वो पूछ रहा है वेयर आर यू गोइंग, तुम कहाँ जा रहे हो, तो प्रशांत कहता है I am go to work, यानी मैं काम पर जा रहा हूँ। तो फिर पवन बोलता है, ये देखो अब डब्ल्यू इसको भी क्या लिखा जाता है, बड़ा लिखा जाता है, where is you working now, तुम कहाँ कार्य कर रहे हो, और यहाँ पे क्या लगता है, यानी क्वेश्चन मार्क लगेगा, तुम कहाँ कार्य कर रहे हो। फिर प्रशांत कहता है I am working at zoo, तो देखो आई यहाँ पे क्या लिखा जाता है, कैपिटल लिखा जाता है। ये क्या है, मिस्टेक्स है, तो आपको अंडरलाइन करना है बस। और उसके बाद में फुल स्टॉप लगता है, वो कहता है I am working at zoo, मैं कहाँ पे कार्य करता हूँ, जू में कार्य करता हूँ, यानी उसमें चिड़ियाघर में कार्य करता हूँ। फिर नेक्स्ट पवन, ए जू, अब देखो यहाँ पे ए जू का ए कैपिटल लिखना है। यू डू व्हाट देयर, क्या तुम वहाँ जा रहे हो, तो क्या करते हो, यानी वहाँ क्या देखते हो तुम। तो प्रशांत कहता है I look after the tiger, यानी मैं टाइगर के पास, टाइगर को उसके बाद में उसकी मतलब देखभाल करते हैं, देखता हूँ। फिर पवन, पवन कहता है ओ, तो ओ के बाद में क्या लगता है, इस तरीके से एक हाइफन वो लगता है। इज यू स्कैर्ड, उसके बाद में क्वेश्चन मार्क। तो ये क्या है, इसमें मिस्टेक्स, मिस्टेक्स की हुई है। जैसे अब देखो यू के साथ इज नहीं आता, यू के साथ क्या आता है, आर आता है। इसी तरीके से यहाँ भी यू के साथ इज दे रखा है, यहाँ भी क्या आता है, आर आता है। तो ये क्या है, ग्रामर मिस्टेक्स की गई है। अब अपने को देखो किस तरीके से करना है। Now rewrite it with correct grammar and punctuation in the below one has been done for you. अब आपको यहाँ पे लिखना है, जैसे Pawan, hello Prashant where are you going, तो यहाँ क्वेश्चन मार्क लग गया, यानी इसमें जो गलतियां थी वो सही कर दी। अब प्रशांत वाला I am going to work, अब अपने यहाँ पे आई को कैपिटल कर दिया और यहाँ पे फुल स्टॉप लगा दिया। फिर Pawan where are you going, is लगा हुआ था तो यहाँ पे चेंज करके आर लिख दिया, are you working now, question mark लगा दिया। उसके बाद में Prashant I am working at zoo, तो यहाँ पे अपन ने कैपिटल कर दिया और फुल स्टॉप लगा दिया। फिर पवन ए जू, यानी यहाँ लिखना है a zoo what do you do there, यहाँ क्वेश्चन मार्क लगाना है।
फिर लिखना है Prashant I look after the tiger, यहाँ पे फुल स्टॉप लगाना है। फिर ओ यानी पवन बोल रहा है ओ, ओ के बाद में आपको ये साइन लगाना है, आर यू स्कैर्ड, तो अब यहाँ क्वेश्चन मार्क लगाना है। तो इस तरीके से अपने को यानी इनकी जो गलतियाँ थी, यानी जो मिस्टेक्स थी ग्रामर की, पंक्चुएशन मार्क्स की, उनको अपन सोल्व करके यानी सही दोबारा रीराइट यहाँ पे अपन ने किया है। तो आई होप कि आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट है worksheet number 70, competency identifies prefix and suffix appropriately. अपने को सुफिक्स और प्रीफिक्स को क्या करना है, पहचानना है। Complete the given table by separating the appropriate prefix and suffix, यानी अपने को इसमें से अलग करना है, सेपरेट करना है क्या, जो प्रीफिक्स और सुफिक्स लगे हुए हैं इनके साथ उनको अलग करना है। From the words given in the box, और उसके बाद में उस वर्ड्स को यानी नीचे बॉक्स दिया गया है उस बॉक्स में लिखना है। जैसे मिस पैलेस, तो मिस पैलेस में क्या है, मिस क्या है, प्रीफिक्स है। अरेंजमेंट, तो इसमें मेंट क्या है, सुफिक्स है। एक्शन आई ओ एन क्या है, प्रीफिक्स है। रीलोड यानी आर ई क्या है, प्रीफिक्स है। इन, इन ला, तो इन भी क्या है, प्रीफिक्स है। जॉयफुल, फुल इसमें सुफिक्स है। इलीगल, तो इल इसमें क्या है, प्रीफिक्स है। अनएबल प्रीफिक्स है। डिस, मिस में डिस क्या है, प्रीफिक्स होता है। लवली में एल वाई सुफिक्स होता है। स्पीडी में यानी डी वाई क्या है, सुफिक्स होता है। उसके बाद में नॉनसेंस, तो नॉन क्या है, प्रीफिक्स है। विद होल्ड, तो विद क्या है, प्रीफिक्स है। टेस्टलेस, तो लेस क्या होता है, यानी सुफिक्स होता है, यानी पीछे जुड़ता है। स्पॉइल्ड, ई डी सुफिक्स है। वॉशर, ई आर सुफिक्स है। अनपेंटेड, तो अन क्या है इसमें, प्रीफिक्स है। केयरलेस, तो लेस क्या है इसमें, सुफिक्स है। अनटाई, तो अन क्या है, प्रीफिक्स है। तो इस तरीके से अपन इनको यानी जो प्रीफिक्स और सुफिक्स है उनको पहचान लिया है। अब अपने को क्या करना है, इनको अलग लिखना है। जैसे प्रीफिक्स है तो प्रीफिक्स के कॉलम में लिखना है, सुफिक्स है तो सुफिक्स में लिखना है। प्रीफिक्स जैसे mis, R E I N I L U N, और सुफिक्स कौन से है, ment, I O N, full, L Y, D Y, ये क्या होते हैं, सुफिक्स होते हैं। इस तरीके से आपको भी ये टेबल बनानी है। डिस, नन, विद, अन, ये सारे के सारे प्रीफिक्स हैं। और इधर लिखे हैं जो अपन ने, जैसे less, E R, E D, less, ये सारे क्या है, सुफिक्स हैं। तो आई होप कि आपको प्रीफिक्स और सुफिक्स को अच्छे से नॉलेज हो गया होगा कि इनकी किस तरीके से यानी क्या क्या इनमें जो शब्द जुड़ते हैं और किस तरीके से इनको अलग करते हैं। Thank you.